सो फाइनली दोस्तों होंडा कंपनी ने जो है एक्टिवा में लिमिटेड एडिशन को लॉन्च कर दिया है। कंपनी ने जो है लिमिटेड एडिशन को डी एल एक्स और एच स्मार्ट वाले वेरिएंट में लॉन्च किया है और इसके स्टैंडर्ड वेरिएंट में जो है आपको लिमिटेड एडिशन देखने को नहीं मिलेगा। कंपनी ने जो है इसमें दो कलर ऑप्शन अभी लॉन्च किया है लिमिटेड एडिशन में। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस स्कूटर के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। कंपनी ने जो है क्या क्या चेंजेस किया है, Price कितना इंक्रीज हुआ है, कंप्लीट जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है स्कूटर के लुक्स और डिजाइन की अगर बात करें तो लुक्स और डिजाइन जो है आपको सिमिलर मिलता है स्कूटर में, लेकिन अब जो है इसमें आपको दो न्यू कलर ऑप्शन मिल रहा है, मैट स्टील ब्लैक मेटेलिक और सेकंड कलर ऑप्शन जो है इसका पर्ल सायरन ब्लू कलर इसमें आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। अब जो है दोस्तों एक्टिवा में जो है न्यू ग्राफिक्स भी आ चुका है, तो लुक जो है काफी बेहतरीन हो चुका है। लेकिन कंपनी ने जो है Price को थोड़ा बहुत इंक्रीज कर दिया है। अगर आप जो है डी एल एक्स वेरिएंट में लिमिटेड एडिशन को खरीदते हैं तो उसका एक्स शोरूम Price जो है eighty thousand seven hundred thirty four rupees रखा गया है। और अगर आप जो है एच स्मार्ट में लिमिटेड एडिशन को खरीदते हैं तो उसका एक्स शोरूम Price जो है eighty two thousand seven hundred thirty four rupees ex showroom Delhi रखा गया है। तो अगर आप जो है नॉर्मल वाले वेरिएंट से लिमिटेड एडिशन को कंपेयर करते हैं तो एक हज़ार रुपया जो है डी एल एक्स मॉडल में इंक्रीज कर दिया गया है और एच स्मार्ट मॉडल में जो है पाँच सौ रुपया Price को इंक्रीज कर दिया गया है। और होंडा जो है इस स्कूटर को कुछ टाइम बाद जो है डिसकंटिन्यू कर देगा। तो अगर आप जो है मार्केट में एक यूनिक दिखने वाला स्कूटर को परचेस करना चाहते हैं, यूनिक कलर के साथ परचेस करना चाहते हैं या फिर आपको ग्राफिक्स वगैरह चाहिए स्कूटर में, तो आप जो है इसके लिमिटेड एडिशन को परचेस कर सकते हैं इस फेस्टिव सीजन में। अगर आप जो है इसके डी एल एक्स मॉडल को खरीदते हैं तो उसमें जो है आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आप इसके जो है एच स्मार्ट वाले मॉडल के साथ जाते हैं तो आपको जो है उसमें किक स्टार्ट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और जो है आपको एच स्मार्ट वाले मॉडल में एडवांस फीचर्स मिल जाएगा, उसमें जो है आपको वायरलेस वाला की दिया गया है, तो आपको जो है की का उसमें जरूरत नहीं होगा, आप जो है उसको रिमोट से ही ऑपरेट कर सकते हैं। अब जो है स्कूटर का फीचर्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसमें जो है आपको एल ई डी लाइट का सेटअप मिल जाएगा, सेल्फ स्टार्ट के साथ जो है आपको किल स्विच भी कंपनी प्रोवाइड कर रही है। स्कूटर में जो है आपको one hundred nine point five one C C का air cooled single cylinder B S six phase two वाला इंजन मिलता है, जो कि O B D two E twenty compliant engine है। आप जो है इस स्कूटर में ट्वेंटी परसेंट एथेनॉल वाले पेट्रोल को भी डलवा सकते हैं। पावर फिगर्स की अगर बात करें तो seven point eight four P S का power, eight point nine N M का जो है आपको इसमें टॉर्क मिल जाएगा। स्कूटर का जो है परफॉर्मेंस भी काफी सही रहने वाला है। माइलेज की अगर बात करें तो आपको जो है इसमें फिफ्टी के एम पी एल का माइलेज मिलने वाला है। तो दोस्तों एक्टिवा का जो है आप लोगों को लिमिटेड एडिशन कैसा लग रहा है आप लोग जो है एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। इन दोनों में से आपको कौन सा कलर अच्छा लग रहा है ये भी आप लोग जो है एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए फिर अब इस वीडियो को जो है यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.